हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का स्वागत है। आज आप सभी को अर्धवार्षिक परीक्षा कक्षा दस के गणित को पेपर को हल कराने वाले हैं और पूरा डिटेल में हल कराएंगे। आप इस प्रश्न पत्र को जरूर एक बार फुल वॉच करें। देखिए, आपका जो पूर्णांक रहेगा सत्तर नंबर का पूर्णांक रहता है। यदि अभी तक आपका ardhvaarshik paper नहीं हुआ है तो इस पेपर को आप देख के जरूर जाएं, ठीक है। यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे कुछ निर्देश दिए जाते हैं, प्रत्येक पेपर में आप सभी को निर्देश के बारे में बताएं हैं। यहाँ पे देखिए आपको पंद्रह मिनट रहता है, प्रश्न पत्र पढ़ना रहता है। इसमें प्रश्न में दो उपखंड होंगे। बीस अंक का जो बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा जिसे ओ एम आर सीट पर आपको उत्तर देना रहता है, ठीक है। ओ एम आर सीट भरने के बाद उस पर वाइटनर, उस पर काटना नहीं है, नहीं इरेजर, इन सब का प्रयोग कदापि नहीं करना है। फिर इसके पचास अंक का वर्णनात्मक प्रश्न आपको करना रहता है। इसमें कुल टोटल पाँच प्रश्न दिए जाते हैं। देखिए इसके कुछ निर्देश रहते हैं, ठीक है। ये निर्देश आपको कई बार आपको बता चुके हैं, एक बार निर्देश को आप देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आपको सीधे प्रश्न हल कराते हैं और सभी प्रश्नों को बताते हैं। ये जितने भी प्रश्न हैं आपके बोर्ड के एग्जाम के साथ साथ आपके half yearly exam के लिए भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न लाए हैं, ठीक है। देखिए खंड क है जिसमें बहुविकल्पी पहले प्रश्न आपसे पूछा गया है। देखिए पहला प्रश्न क्या है आपका कि परिमेय संख्या चौदह हज़ार पाँच सौ सत्तासी अपान बारह सौ पचास का दशमलव प्रसार निम्नलिखित किन दशमलव स्थानों के बाद समाप्त हो जाएगा। अब देखिए इस प्रकार के प्रश्न को आप कैसे लगाएंगे, बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, लेकिन कुछ स्टूडेंट क्या होते हैं कि इसमें हल करते समय गलती क्या करते हैं कि वो तुरंत बैठते हैं कॉपी पेज लेके। देखिए बारह सौ पचास के क्या करेंगे, चौदह हज़ार पाँच सौ सत्तासी में लगते हैं भाग देने, जो कि इस नियम से भी आएगा, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा आपको भाग देने में। आपको सिंपल तरीका बताते हैं कि इस प्रकार के प्रश्न आएंगे और दशमलव प्रसार पूछेगा कितने स्थानों तक हो जाएगा, तो ऐसे प्रश्नों का आप कैसे लगाएंगे। आपको कुछ नहीं करना, बस ये हर जो है ना बारह सौ पचास, इसका क्या करेंगे आप गुणनखंड कर लेंगे। देखिए गुणनखंड कैसे करेंगे पहले इसको देख लीजिए, फिर उसके बाद समझाते हैं कि इसमें करना क्या है। बहुत सिंपल तरीका से बताएंगे आपको। देखिए दो का भाग दें, दो छक्का बारह, दो दूना के चार, दो पाँच दस, फिर पाँच से कटेगा एक सौ पच्चीस बार में, फिर पाँच से संख्या कटेगा एक सौ पच्चीस बार में केवल, फिर पाँच से कटेगा कितने बार में, पाँच बार में, और फिर पाँच से कटेगा एक बार में। देखिए दो गुणे ये पाँच कितना बार आया है, चार बार ना, तो पाँच पे चार घात हो जाएगा। देखिए जब आप ऐसा सवाल जब भी देगा हर में जो रहेगा ना, यदि दो गुणे पाँच आ रहा है, इसमें देखेंगे कि देखिए इस पे एक घात है और इस पे चार घात है, तो इन दोनों में देखें कौन सबसे बड़ा घात है, तो एक और चार में सबसे बड़ा घात चार है। इसका मतलब दशमलव प्रसार कितने अंकों तक होगा, चार अंकों तक दशमलव प्रसार होगा। तो देखिए आपको इस तरह भाग देने की जरूरत नहीं है, बस इस तरह गुणनखंड कीजिए। इसमें देखिए कि दो और पाँच का जो बन रहा है, इसमें दो और पाँच में कौन सा सबसे बड़ा घात है, उतने अंकों तक आपका दशमलव प्रसार होगा। तो देखिए यहाँ पे चार आया था, तो इसका सही जवाब क्या होगा, घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
समझ में आ गया होगा। देखिए कितना आपको सटीक तरीका से, बहुत सिंपल तरीका से इस सवाल को बताए हैं, ठीक है। इसी तरह प्रत्येक सवाल को आपको एकदम सिंपल तरीका से सिखाने वाले हैं, बस आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। दूसरा नंबर सवाल देखिए कि दिया है कि लस एक सौ बत्तीस कामा दो सौ अट्ठासी बराबर दिया है तीन हज़ार एक सौ अड़सठ, तो मासा पूछ रहा है कि मासा क्या होगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि देखिए ये पहली संख्या होता है, ये दूसरी संख्या होता है। इस प्रकार के सवाल को आपको कैसे लगाना है, तो देखिए यहाँ पे बहुत सिंपल है। पहले लिखिए यहाँ पे कि पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, देखिए आप हिंदी में लिख लीजिएगा, ये फर्स्ट और सेकंड दिखा दीजिए, इसे समझ लीजिएगा कि पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर होता है आपका कि ल स गुणे म स होता है। ये आपका सिंपल सा फार्मूला होता है। देखिए पहली संख्या एक सौ बत्तीस से एक सौ बत्तीस रख लीजिए, सेकंड कितना है दो सौ अट्ठासी, तो दो सौ अट्ठासी रखिए। यहाँ पे हो जाएगा आपका ल स, और लसा कितना दिया है सीधे रख लीजिए मान, यहाँ पे लिखने की क्या जरूरत है, तीन हज़ार एक सौ अड़सठ और गुणे क्या दिया है मसा दिया है, ठीक। और यही आपको ज्ञात करना है। देखिए कि कैसे ज्ञात करेंगे, एक सौ बत्तीस गुणे दो सौ अट्ठासी, इसको पक्षांतर करेंगे बटा में तीन हज़ार एक सौ अड़सठ हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका मसा। अब इसी को गुणा भाग करके आप हल कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। चलिए इसको भी हल करके बताते हैं। देखिए पहले इस संख्या को ग्यारह से कटाइए, देखिए ग्यारह के ग्यारह, ग्यारह दूना के बाईस हो जाएगा। अब इसको कटाइए, देखिए ग्यारह दूना के बाईस, ठीक है, नौ हासिल छियानवे हो जाएगा, छियानवे को भाग देंगे ग्यारह अट्ठासी हो जाएगा, ये ग्यारह अट्ठासी हो जाएगा। देखिए इससे ये कट जाएगा, आपको कितना बचेगा बारह, और यही क्या हो जाएगा आपका मसा हो जाएगा। तो आपको साथ में गुणा भाग आना चाहिए कि कैसे आपको संख्या को कटाना है। तो इसका मसा कितना आया बारह। और चलिए अब ऑप्शन में देखते हैं कि बारह दिया कहाँ पे है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा आप। अगला प्रश्न देखिए, बहुत सिंपल सा है कि एक द्विघात बहुपद की अधिक से अधिक शून्यकों की संख्या पूछ रहा है कि शून्यकों की संख्या मतलब होता है कि यक्स का मान कितना होगा। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, द्विघात, द्वि मतलब क्या होता है दो होता है, यानी दो घात वाला। देखिए जब दो द्विघात का पूछेगा कि शून्य कितना होगा तो जितने घात रहते हैं उतने शून्य होते हैं, तो दो दिया है तो इसका सही जवाब क्या होगा, ख होगा। यही भी प्रश्न आपसे पूछ लेता है कि तृतीय घात का कितना होगा, तृतीय घात का शून्य कितना होगा, तो देखिए तृतीय मतलब होता है तीन और घात मतलब घात, यानी तृतीय घात मतलब तीन गो शून्य होंगे, कितने शून्य हो जाएंगे, यानी जितना घात रहता है मैक्सिमम वही उसके शून्य होते हैं, तो यहाँ पे तीन शून्य हो जाएगा। जबकि द्वितीय घात का पूछा है तो दो होता है, तो यहाँ पे दो हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, समझ में आ गया होगा ये प्रश्न आपको ना, फिर भी किसी प्रश्न में आपको डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखें। अगला देखिए कि एक भिन्न का अंश उसके हर के दो गुने से एक अधिक है, यदि हर में तीन जोड़ दिया जाए तो भिन्न का मान एक हो जाता है, वह भिन्न क्या, क्या होगा। देखिए बहुविकल्पी प्रश्नों को ऐसे प्रश्न जब आपसे पूछेगा तो ऐसे प्रश्नों को आपको कैसे हल करना है, ऐसे सवालों को तो हम डिटेल में आपको लगाना नहीं है। देखिए आपको बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा तो ऐसे प्रश्न को कैसे हल करेंगे, देखिए बहुत सिंपल है।
कह रहा है एक भिन्न का अंश, ठीक है, देखिए ये भिन्न आपके सामने, ये चारों ऑप्शन से सवाल को लगा लेंगे कि एक भिन्न का अंश उसके हर के दो गुने से एक अधिक है। देखिए अब कह रहा है कि देखिए अंश जो है ना, यहाँ पे ध्यान दीजिए, अंश जो है वो हर से कह रहा है, हर से दो गुने से एक अधिक है। बस यही आपको बस पता करना है। देखिए आपका अंश जो होना चाहिए, देखिए यहाँ पे जैसे पाँच है तो इसका दुगुना से एक अधिक है कि नहीं है? देखिए हर दो है ना, दो गुणे दो प्लस एक करेंगे, देखिए पाँच आ जा रहा है, इसका मतलब इसका सही जवाब क्या होगा, यही वाला आपका ऑप्शन सही है। देखिए आपको लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ा, सिंपल तरीका से हो गया। अब दूसरे ऑप्शन को भी आप चेक कर सकते हैं। कह रहा है कि अंश जो है ये दो है, हर के दुगुने से, यानी कि ये बताए कि दो गुना यानी दो पाँच दस के ग्यारह जगह हो नहीं रहा है, इसलिए ये वाला गलत हो जाएगा। ये देखिए कह रहा है कि हर से, देखिए यहाँ पे देखिए हर का दुगुना करना है, तो हर का दुगुना जैसे दो है तो दो का दो में गुणा करेंगे और एक जोड़ लीजिए, दो दुना चार पाँच होना चाहिए, जो कि नौ दिया है, इसलिए ऑप्शन ये भी नहीं सही होगा। यहाँ पर आ जाइए, कह रहा है कि हर का दुगुना यानी दो का दुगुना करिए और उसमें एक जोड़ लीजिए, एक जोड़ के देखिए तो अंश आ रहा है आपका, दो दुना चार एक पाँच हो रहा है, ये भी ऑप्शन नहीं होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका, क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। कितना सटीक। अब देखिए अगले लाइन को अभी आप चेक कर सकते हैं। कह रहा है कि यदि हर में जो भिन्न है यानी पाँच बटा के दो जो है, इसमें कह रहा है कि हर में तीन जोड़ दीजिए, हर में तीन जोड़ दीजिए और इसका कह रहा है कि एक हो जाएगा, यानी इसको हल करेंगे तो एक मान आना चाहिए। हर कर, कर देखिए, देखिए पाँच है, तीन दो पाँच है, देखिए पाँच से पाँच कटेगा एक नहीं आ जाएगा। तो आपको जब भी आपको इस प्रकार से पेपर में बहुविकल्पी प्रश्न दे और इतना बड़ा लिखा मिल जाए तो आपको जैसा तरीका बताएं इस तरीका से लगाएंगे तो आपको कुछ समय में ही आंसर इसका आप सटीक तरीका से निकाल लेंगे। इसका सही जवाब क वाला क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, यक्स प्लस तीन वाई बराबर छः हो तो अब यक्स और वाई के मान ज्ञात कीजिए। अब देखिए ऐसे प्रश्नों को आपको कैसे लगाना है, बहुत सिंपल। देखिए आपको लग रहा होगा कि कठिन है, लेकिन है बहुत ज़्यादा सिंपल। देखिए यहाँ पे यक्स और वाई का मान कर रहे हैं, देखिए पहले ये यक्स होगा, दूसरा क्या होगा वाई होगा, पहले यक्स है और दूसरा वाई, पहले यक्स है दूसरा वाई, पहले यक्स है दूसरा वाई का मान है। आपको क्या करना है कि यक्स प्लस तीन वाई बराबर हल करके छः लाना है, यानी यहाँ यक्स वाई का मान रखने के बाद छः आना चाहिए। चलिए ऑप्शन को देख लेते हैं। यक्स का मान यहाँ जीरो रखेंगे, तीन गुणे वाई की जगह छः रखेंगे। बताइए इसको हल करेंगे तो आएगा छः, कभी नहीं आ सकते, इसलिए ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। अगला देखिए यहाँ पे यक्स प्लस तीन वाई है, यक्स की जगह कितना रखेंगे तीन, और तीन गुणे वाई की जगह एक, इसको हल करके कितना लाना है छः लाना है, छः। देखिए तीन हो जाएगा, तीन एक, तीन एक तीन हो जाएगा और बराबर छः। देखिए तीन तीन छः बराबर छः आ गया कि नहीं। जिस ऑप्शन पे ये आएगा वही वाला ऑप्शन आपका सही होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा सभी ऑप्शन को रख के देख लीजिएगा, किसी पे छः नहीं आएगा। इसका जवाब क्या होगा आपका, ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। समझ में आ गया होगा ये सवाल। देखिए कितना सटीक तरीका से और कितना सिंपल तरीका से आपको प्रश्नों का आंसर निकालना सिखा रहे हैं। आप डेली बाय डेली इसी तरह ट्रिक के माध्यम से देखते रहेंगे ना सभी प्रश्नों को, आप बहुत कम समय में सभी प्रश्नों को हल करना सीख जाएंगे।
अगला देखिए, यदि one upon x square plus छः तो यक्स का मान ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे ये थोड़ा सा सवाल आपका क्या है, मिस्टेक है। यहाँ पे ये सवाल मतलब कि इसके देखिए कहने का मतलब मिस्टेक क्या है, इस तरह देना चाहिए one upon x square plus छः बराबर यहाँ पे कुछ मान देना चाहिए, तभी ये जाके सवाल लग पाएगा, अन्यथा ये सवाल नहीं लग पाएगा। तो जो ये है मिस प्रिंट हो गया है, यहाँ पे ये सवाल जो पेपर बनाया गया है यहाँ पे ये गलत सवाल दे दिया गया है, इसके इक्वल में कुछ देना चाहिए, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल देखिए, यदि समीकरण तीन एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस के बराबर जीरो के मूल बराबर, यहाँ पे सवाल देखिए मूल बराबर हो तो मान होगा, यानी मान बताना है कि यक्स का मान क्या होगा। देखिए जब मूल बराबर होता है तो ये पता है ए का मान होता है, ये बी का मान होता है, ये सी का मान होता है। ये आपको कई बार बता चुके हैं, बहुत बहुत सिंपल तरीका से सिखाएं इन सब सभी सवालों को। तो देखिए यहाँ पे जब मूल बराबर होता है ना तो इसका कंडीशन क्या होता है, मूल बराबर है तो कंडीशन ये होता है आपका कि b square minus four a c बराबर जीरो कंडीशन होता है, ये होता है। अब मान रख लेते हैं, ठीक है। देखिए बी का मान कितना है, माइनस बारह है तो माइनस बारह का स्क्वायर कर लीजिए, चार गुणे ए का मान कितना है, तीन है तो तीन कर लीजिए, सी के जगह कितना है, के है तो के कर लीजिए, हल करके बस अब के का मान बता दीजिए। बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस हो जाएगा, माइनस का स्क्वायर आप सभी को पता है प्लस हो जाता है, माइनस चार तीन बारह के हो जाएगा बराबर जीरो हो जाएगा। देखिए एक सौ चौवालीस इसको इधर पक्षांतर कर लेंगे, माइनस इधर आके प्लस हो जाएगा, ये हो गया। बारह को पक्षांतर कीजिए एक सौ चौवालीस और बटा में बारह कर लीजिए, के बारह से कटेगा कितने बार में, बारह बार में, तो के का मान कितना आया, बारह आ गया ना आपका। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, घ ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखिए, आठवां नंबर का आपका सवाल क्या कह रहा है, चित्र में त्रिभुज एबीसी के आधार बीसी के समांतर रेखाखंड पीक्यू खींचा गया है। यदि पी क्यू अनुपात दिया है बी सी का, यानी एक अनुपात है तीन, इसका मतलब पी क्यू को मान दिया एक, देखिए पी क्यू को मान है एक और बी सी का मान कितना है, तीन है, ठीक है। ये अनुपात देने का मतलब हुआ। कह रहा है ए पी और पी बी का मान पूछ रहा है कि ए पी का और पी बी का अनुपात कितना होगा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जब ये बी सी तीन दिया है ना तो इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो भुजाओं का अनुपात होता है, यानी कि ये भुजा, यानी देखिए इसका फार्मूला होता है, देखिए ये तीन दिया है तो इसका मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा मान कितना होगा आपका, तीन होगा, ठीक है। इसलिए कि जब ये तीन है तो ये पूरा तीन होगा। तो ये बताइए कि जब ये एक दिया है तो ये एक हो जाएगा आपका, इसका मान कितना हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा आपका, देखिए तीन में से घटाएंगे दो हो जाएगा, कितना हो जाएगा दो। अब यहाँ पे अनुपात ज्ञात करना है तो ए पी अपन पी बी का अनुपात कितना हो जाएगा, तो ए, ए पी का मान एक है तो एक तो होगा ही, फिर आपका पी बी कितना है, दो है, तो दो अनुपात हो जाएगा, यानी कि एक अनुपात क्या होगा आपका आंसर, एक अनुपात दो होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ऐसे सवालों को आप इसी तरह लगाइएगा, ठीक है।
अगला सवाल देखिए क्या कह रहा है, यदि किसी एक ना यदि एक रेखा किसी त्रिभुज के दो भुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित करे वह तीसरी भुजा के होती है। जैसे देखिए यही आपके सामने त्रिभुज है, ये त्रिभुज है, ये रेखा इस रेखा देखिए ये वाला रेखा जो है, तो ये जो ए बी रेखा है और ए क्यू ए सी है, इसको अनुपात में बांट रहा है। जो तीसरी भुजा जो है इसके क्या है, ये समांतर है ना, इसलिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए दसवां नंबर का क्या कर रहा है कि बिंदु माइनस दो कामा छः तथा माइनस दो कामा दस को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। देखिए ये होता है यक्स वन का मान, ये होता है वाई वन का मान, ये होता है यक्स टू का मान, ये होता है वाई टू का मान, ठीक है। यहाँ पे मध्य बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करना है, तो देखिए मध्य बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करने के लिए आपको एक फार्मूला पता होना चाहिए। देखिए फार्मूला होता क्या है, X one plus X two बटा के दो comma Y one plus Y two बटा के दो, ये मध्य बिंदु का निर्देशांक का फार्मूला होता है। अब यहीं पे आपको क्या करना है, मान रख के केवल हल कर लेना। चलिए हल करते हैं। यक्स वन का मान माइनस दो, यक्स टू का मान दस है तो प्लस दस कर लीजिए और बटा के दो कर लीजिए कामा वाई वन का मान छः, वाई टू, सॉरी दोस्तों यहाँ पे देखिए यक्स वन का मान माइनस दो है, यक्स टू का मान कितना है माइनस दो है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ना माइनस दो है। वाई वन का मान छः है, वाई टू का मान कितना है दस है, और बटा के दो कर लीजिए, ठीक है। देखिए हल करते हैं यहाँ पे, देखिए दो माइनस माइनस रहता है, जोड़ते हैं चिन्ह माइनस का रखते हैं तो कितना हो जाएगा माइनस चार हो जाएगा बटा के दो कामा, और ये कितना हो जाएगा सोलह बटा के दो। अब इसको कटा लीजिए, देखिए कटाएंगे तो माइनस दो हो जाएगा और ये कटाएंगे तो आठ हो जाएगा, यानी कि मध्य बिंदु का निशान कितना हो जाएगा माइनस दो कामा आठ। ऑप्शन में चलिए देखते हैं कहाँ पे दिया है, ये ग वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा सही, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न देखिए आप ग्यारह नंबर का कि तीन कामा चार की वाई अक्ष से दूरी पूछ रहा है, तो ऐसे सवालों को आपको कई बार बताएं, ठीक है। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में तुरंत लिखिए कि देखिए यक्स का मान होता है, ये वाई का मान होता है। जब वाई अक्ष से दूरी पूछता है तो हमेशा किसका मान बताते हैं, यक्स का मान बताते हैं, ठीक है। तो वाई अक्ष से पूछा तो यक्स का मान यहाँ पे कितना है तीन है ना, तो इसका सही जवाब क्या होगा ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपको लगाने की भी जरूरत नहीं था, तुरंत आप आंसर निकाल लिए होंगे। अगला देखिए, यदि सेक थीटा बराबर दो तो थीटा का मान आपको बताना है कि थीटा का मान कितना होगा, तो ये तो आपको याद होना चाहिए। सेक थीटा का मान दो किसमें होता है, सेक साठ अंश का मान होता है, तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए कि यदि कास थीटा बराबर साइन थीटा तो पूछ रहा है, यहाँ पे देखिए नौ सौ नहीं है नब्बे रहेगा, तो थीटा का मान बराबर पूछ रहा है किस पे होगा, तो आप सभी को पता है कि कास थीटा बराबर साइन थीटा तभी हो सकता है जब थीटा का मान पैंतालीस अंश होगा। देखिए आपको पता है कि कास पैंतालीस अंश का मान एक बटा के कड़ी दो होता है और साइन पैंतालीस अंश का मान एक बटा कड़ी दो होता है। ये याद होना चाहिए कि साइन थीटा का मान और कास थीटा का मान तभी बराबर होगा कि जब आपका कोण कितना होगा पैंतालीस अंश होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ग वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। ठीक है, इतने प्रश्न आपको समझ में आ गए होंगे। अगला प्रश्न देखिए आप चौदह नंबर का, यदि तीन काट ए बराबर चार तो सेक ए का मान पूछ रहा है। तो देखिए ऐसे प्रश्नों को आपको कैसे लगाना है, यहाँ पे ध्यान दीजिए। देखिए काट ए तीन काट ए बराबर कितना दिया है आपका, चार। तो यहाँ से काट ए का मान ज्ञात कीजिए, काट ए बराबर कितना हो जाएगा, चार बटा के, यहाँ देखिए चार लिखा ना, चार बटा के तीन हो जाएगा। अब काट ए का लंब आधार कर्ण के रूप में फार्मूला लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, आधार बटा के क्या हो जाता है, आधार बटा के लंब हो जाता है। ये आपका काट ए का फार्मूला होता है ना, यानी कि किसका, टेन का उल्टा होता है, टेन का फार्मूला होता है लंब बटा के आधार, तो इसका हो जाएगा आधार बटा के लंब। इसका मान कितना दिया है, चार बटा के तीन। इसका मतलब हुआ कि आपका आधार हुआ चार और लंब कितना हुआ तीन। और यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, जब आधार और लंब पता रहेगा ना तो कर्ण आप तुरंत लिख लीजिएगा, निकालने की जरूरत नहीं पाइथागोरस से। आप यहाँ पे याद रखिए, जब आधार चार लंब तीन देगा तो कर्ण हमेशा पाँच ही आता है, ये चीज़ याद होना चाहिए। ठीक है, बहुविकल्पी प्रश्न हल करते समय ये चीज़ आपको याद होना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए आपसे पूछ क्या रहा है, सेक ए का मान पूछ रहा है। देखिए सेक ए का फार्मूला क्या होता है, सेक ए बराबर जो होता है कर्ण बटा के आधार होता है। क्या होता है फार्मूला, कर्ण बटा के आधार होता है। ये किसका उल्टा होता है, सेक कास का उल्टा होता है। कास का फार्मूला होता है आधार बटा कर्ण, ये हो जाएगा कर्ण बटा के आधार। अब देखिए कर्ण का मान पाँच है, आधार का मान कितना है, आधार का मान चार है। देखिए आंसर कितना सटीक तरह इसका तरीका से निकालें, अन्यथा आप नहीं यह नियम पता रहता तो आप वही पाइथागोरस प्रमेय लगाते, बैठ के एक घंटा हल करते। आपको जितने भी नियम बता रहे हैं ये पता रहेगा तो बहुविकल्पी प्रश्नों को आप कम से कम समय में लगा लेंगे। देखिए इसका पाँच बटा के चार, देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। समझ में आ गया ना। अगला प्रश्न देखिए पंद्रह नंबर का, देखिए कि छः सेंटीमीटर त्रिज्या, यानी आर का मान देखिए यहाँ सवाल में आर का मान कितना दिया है, आर का मान दे दिया छः, थीटा का मान दे दिया आपका, कोण मतलब थीटा का मान दे दिया साठ। क्षेत्रफल पूछ रहा है तो देखिए क्षेत्रफल बराबर फार्मूला क्या होता है, थीटा बटा के तीन सौ साठ और गुणे पाई आर स्क्वायर फार्मूला होता है। अब इसी पे इस सवाल को आपको लगाना है। देखिए पाई के रूप में तो आंसर दिया नहीं तो इसका मतलब मान रखना पड़ेगा। थीटा का मान क्या है साठ, यहाँ आप कर लीजिए तीन सौ साठ, पाई का मान बाईस बटा के सात कर लीजिए, आर का मान कितना है छः है तो छः का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए एक जीरो से एक जीरो, छः एक एम छः, छः छः के छत्तीस हो जाएगा। यहाँ पे देखिए आप इसको लिखेंगे तो कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पे लिखेंगे आप, देखिए थोड़ा सा यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे लिखेंगे एक बटा के छः गुणे बाईस बटा के सात गुणे ये क्या होगा, छः गुणे छः, दो बार लिख सकते हैं ना, एक छः से एक छः कट जाएगा। अब छः का गुणा इसमें कर लीजिए। चलिए देखिए यहाँ पे गुणा करेंगे तो छः यहाँ पे लिख देते हैं, छः दूना के बारह, छः दूना के बारह एक तेरह, एक सौ बत्तीस बटा कितना हो जाएगा, छः का बाईस में गुणा करेंगे एक सौ बत्तीस और बटा के सात हो जाएगा, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया होगा ना। चलिए इसको देखते हैं, एक सौ बत्तीस बटा के ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, देखिए ध्यान दीजिए, देखिए ये और ये ऑप्शन दोनों सेम है, लेकिन देखिए जब क्षेत्रफल पूछता है तो क्या होता है, सेंटीमीटर पे वर्ग होता है, ये केवल सेंटीमीटर दिया इसीलिए ये वाला ऑप्शन सही नहीं होगा। यहाँ पे 132 दिया लेकिन नीचे इकहत्तर दे दिया, इसलिए ये ऑप्शन सही नहीं होगा। जब भी आप ऑप्शन को लगाइएगा तो बहुत ध्यान से देख के लगाया जाता है, ये भी चीज़ आप जानते रहिए। अगला देखिए सोलह नंबर का कि समांतर श्रेणी चार कमा दस कमा सोलह कमा बाईस कमा का सर्वांतर पूछ रहा है। देखिए सर्वांतर निकालने के लिए आपको क्या होता है, पहले पद और दूसरे पद, यानी दूसरे पद में से पहला पद घटाएंगे, यानी दस में से क्या घटाएंगे, अगला पद में से पिछला पद घटा दीजिए, तो दस में से आप चार घटा दीजिए तो कितना हो जाएगा, घटाएंगे तो छः आ जाएगा, कितना आएगा छः, तो सर्वांतर कितना होगा छः, तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आप सत्रह नंबर का, किसी वृत्त के परिगत समांतर चतुर्भुज होता है, चक्रीय चतुर्भुज, त्रिभुज, समचतुर्भुज या इनमें से कोई नहीं। देखिए कहने का मतलब क्या है कि जैसे ये आपका चतुर्भुज है, अब इसमें एक वृत्त खींचा गया है, तो वृत्त के अंदर यदि कोई चतुर्भुज होता है तो उसे क्या कहते हैं, चक्रीय चतुर्भुज कहते हैं। यदि कोई भी आपका चतुर्भुज है और उसके चारों ओर क्या है, एक वृत्त बनाया गया है, तो क्या हो जाएगा, चक्रीय चतुर्भुज होगा। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, कर बैडमिंटन खेलने के लिए प्रयुक्त की जाने वाले एक शटल काक का आकार संयोजन होता है। देखिए शटल काक का मतलब क्या होता है कि जो आप बैडमिंटन खेलते होगे, जिसे आप लोग चिड़िया बोलते हैं, इस आकार का आप लोग देखेंगे ऐसे करके, ठीक है, थोड़ा सा बना देते हैं, ऐसे देखेंगे, यहाँ पे ऐसे रहता है और इसके नीचे ऐसे रहता है, ऐसे रहता है ना, और यहाँ पे ऐसे रहता है, ऐसे ऐसे ये रहता है। तो ये नीचे वाला भाग अर्धवृत्त के आकार का होता है और ऊपर ये क्या होता है, शंकु के, अरे छिन्नक के आकार का होता है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक शंकु होगा, एक अर्धगोला होगा, तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो एक बैडमिंटन जो काक, अब शटल काक जिसे चिड़िया बोलते हैं, उसमें क्या होता है, एक शंकु छिन्नक होता है, एक अर्धगोला होता है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। सभी प्रश्न आपको समझ में आ रहा होगा और किसी भी प्रश्न में आपको डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। ठीक है, कमेंट में लिखेंगे तो आपको जरूर उसका आंसर तुरंत बताएंगे हम। अगला देखिए उन्नीस नंबर का, कह रहा है एक बारंबारता बंटन के लिए माध्य, माध्यिका और बहुलक के बीच संबंध होता है। तो ये फार्मूला ही होता है। तो देखिए फार्मूला क्या होता है कि बहुलक बराबर तीन गुणे माध्य माने दो गुणे माध्य होती है। इसका सही जवाब ग वाला होगा और ये फार्मूला होता है, इस फार्मूले पे बहुत ज़्यादा आपके सवाल भी पूछे जाते हैं, तो इसको आप लोग याद रखिएगा कि बहुलक, माध्यिका और माध्य में क्या संबंध संबंध होता है। तो बहुलक बराबर होता है तीन गुणे माध्यिका माने दो गुणे माध्य होता है, इसको याद रखिएगा। अगला सवाल देखिए, यदि Alpha comma alpha plus two, alpha plus चार, अल्फ़ा प्लस छः, अल्फ़ा प्लस आठ के समांतर माध्य ग्यारह दिया है तो अल्फ़ा का मान पूछ रहा है। देखिए समांतर माध्य बराबर होता है, समांतर माध्य बराबर होता है कि सभी पदों का योग। तो देखिए पद क्या है, देखिए alpha plus alpha plus two, alpha plus चार, अल्फ़ा प्लस छः, अल्फ़ा आठ और बटा में पदों की संख्या देखिए एक दो तीन चार पाँच, टोटल पद कितना है पाँच है और बराबर क्या है समांतर माध्य दिया है। तो देखिए समांतर माध्य कितना दिया है सवाल में ग्यारह दिया है बराबर अल्फा जो है एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच अल्फा हुआ। अंक को जोड़ लीजिए, देखिए दो और चार छः, छः छः बारह, बारह आठ कितना हो जाएगा बीस और बटा कितना हो जाएगा पाँच। अब देखिए पाँच के तिरिया गुणा कर पाँच के ग्यारह में करेंगे तो ग्यारह पाँच पचपन हो जाएगा। यहाँ पे हुआ पाँच ए प्लस बीस, बीस को पहले पक्षांतर कर लीजिए, यहाँ पे हुआ पचपन और माइनस बीस हुआ और बराबर क्या होगा अल्फा हो जाएगा। अब घटा लीजिए पाँच हो जाएगा, पाँच में से दो गया तीन हो जाएगा, यहाँ पे पाँच है ना, यहाँ पे ध्यान दीजिए पाँच है, यहाँ बराबर पाँच ही हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आपको क्या करेंगे, अल्फा को पक्षांतर कर लीजिए, यहाँ पे हो जाएगा पैंतीस और बटा में पाँच हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा आपका अल्फा पाँच के पाँच सात पैंतीस, सात हो जाएगा। तो अल्फा का मान कितना हुआ आपका सात हुआ, अल्फा का मान सात हुआ। तो इस तरह सवाल आपको मिलेगा ना, तो ऐसे सवालों को लगाना रहता है। अब ऑप्शन में देखिए क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। तो ये था आपका बहुविकल्पी प्रश्न जो आपको जो सवाल ट्रिक से हल कर सकते हैं, आपको हल करके बताएं, जो आपको लांग विधि से लग सकता है लांग विधि से बताएं, सभी सवालों को बहुत डिटेल में बताया गया आपको। अब यहाँ से खंड ख स्टार्ट होता है, यहाँ पे सभी प्रश्नों को देख लीजिए, इन सभी प्रश्नों को भी साथ में आप तैयार कर लीजिए। कर बिंदु ए के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जहां ए बी एक वृत्त का व्यास है जिसका केंद्र दो कामा तीन है तथा बी के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। देखिए ऐसे प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में दो नंबर का आता है। अगला प्रश्न देख लीजिए, आपको गुणनखंड करके मूल ज्ञात करना है। अगला प्रश्न रहता है आपको इस प्रकार से भी आपका पूछता है। तो देखिए ये फार्मूला किस फार्मूला पर लगेंगे, देखिए ए डी भुजा, ऐसा सवाल आपको बहुविकल्प में बताया ना, ए डी बटा के क्या हो जाएगा, देखिए ए डी बटा के ये हो जाएगा ए बी बराबर ए ई बटा के क्या हो जाएगा ए सी। इस फार्मूला पर लगाएंगे सवाल तो आपका सवाल हल हो जाएगा, आपका आंसर भी सटीक तरीका से आ जाएगा। ये सवाल देख लीजिए कि एक घड़ी की मिनट की सुई जिसकी लंबाई चौदह सेंटीमीटर है, इस सुई द्वारा पाँच मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इस सवाल को लगा लीजिएगा। साथ में ये देखिए जांच कीजिए कि क्या ये द्विघात बहु समीकरण है या नहीं, ये भी सवाल आपको बताया गया है। अगला प्रश्न देखिए, यक्स और वाई में एक संबंध ज्ञात कीजिए जो बिंदु यक्स कमा वाई एक कमा दो और सात कमा जीरो से समरेख है। ऐसे सवालों को भी आपको सिखाया गया है। ये जितने भी प्रश्न आपको बताया जा रहा है एक बार प्रश्नों को देखिए और सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए।
निम्नलिखित में से किन्हीं पांच खंडों को हल कीजिए। देखिए क क्या है आपका, सिद्ध कीजिए कि एक वृत्त के बाह्य बिंदु से खींचा गया स्पर्श रेखाओं की लंबाई समान होती है। इसके अलावा है यदि द्विघात बहुपद के minus one x square plus k x plus one के शून्यकों में से एक शून्यक माइनस तीन हो तो दूसरे शून्यकों का मान ज्ञात कीजिए। अगला सवाल कि लंबाई छः मीटर वाले एक ऊर्ध्वाकार ऊर्ध्वाधर स्तंभ की भूमि पर छाया की लंबाई चार मीटर है, जबकि उसी समय एक मीनार की छाया की लंबाई अट्ठासी मीटर है, अट्ठाईस मीटर है, तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। ये जितने भी है आप सभी को पढ़ाया गया है, इन सभी प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। अगला देख लीजिए, एक थैले में तीन लाल पांच काली गेंद है, इनमें से एक यादृच्छिकता गेंद निकाली जाती है, प्रायिकता ज्ञात कीजिए। जैसे लाल होने की प्रायिकता क्या होगा, लाल नहीं होने की प्रायिकता, ऐसे भी सवाल आपको बताया गया है। अगला देखिए कि सात तेरह उन्नीस दो सौ पाँच में कितने पद है, यानी पदों की संख्या ज्ञात करना है, इस सवाल को तैयार कीजिए। साथ में दिया है कि कोसेक ए बराबर दो, one upon tan A plus sine A upon one plus cos A का मान ज्ञात कीजिए। टोटल चार नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा आपसे। अगला देखिए कि समीकरण x minus y y plus one बराबर जीरो, तीन एक्स प्लस दो वाई माइनस बारह बराबर जीरो का ग्राफ कीजिए। यक्स अक्ष इन रेखाओं से बने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। त्रिभुज आकार पटल को छायांकित कीजिए, टोटल छह नंबर का। या अथवा में दिया है, या इस सवाल को आप लगा सकते हैं कि एक रेलगाड़ी एक समान चाल से 360 किलोमीटर की दूरी तय करती है, यदि यह चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती है तो वह उसी यात, यात्रा में एक घंटा कम समय लेती है। रेलगाड़ी की चाल ज्ञात कीजिए। अगले सभी प्रश्नों को देख लीजिए आप, बहुत सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, ठीक है। इन प्रश्नों को आप पढ़ लीजिए, देख लीजिए ऊंचाई दूरी से संबंधित है या आपका समांतर श्रेणी से संबंधित सवाल है। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे कि माइनस तीन कमा दस, छः कमा माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को बिंदु माइनस एक कमा छः किस अनुपात में विभाजित करता है, या अथवा में देखिए सिद्ध कीजिए कि one minus sine theta one plus sine theta बराबर sec theta minus tan square theta. देखिए ये सभी प्रश्न आपको बताया गया है, सभी प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए। किसी प्रश्न पे यदि आपको डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो बहुविकल्पी प्रश्नों को बताया गया है, आपको जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बताए इन सभी प्रश्नों को आप जरूर लिख के तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।